हालो मेरे प्यार दोस्तों आप सभी का फिर्सेस वागत हमारे चैनल पर्फीम गुरू पर आज का वीडियो बहुत ही खास है हमारी लेडीज के लिए हमारे विमेन फोक के लिए तो प्लीज इस वीडियो को जरूर देखें और अफकॉर्स हमारे लेडास भी देखें क्योंकि अगर वाइफ रूठी हुई है तो यह वीडियो ध्यान से देखो यार बहुत पढ़िया बढ़िया गिफ्टिंग ऑप्शन्स है आज के वीडियो में तो पहली बात वीडियो शरूर करने के पहले में आपको बता दू इंडियन मौसम बहुत ही गर्मी रहती है बस फैशन के लिए स्टाइल मारने के लिए परफ्यूम नहीं लगा जाते है परसनल हाइजीन परसनल गुरूमिंग का एक बहुत ही असेंशियल आसपेक्ट है यह यह सारे आप्शन जो हैं कॉमनली अविलेबल हैं यह डेफिनेटली थोड़े महंगे हैं क्योंकि परसनल सेफटी को भी ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को मैंने बनाया है परफ्यूम जो है यह बुलगरी कंपनी का है हाँ यह बुलगरी है बलगैरी नहीं है बुलग इसका नाम है इंडियन गार्नेट इसलिए मैं रिव्यू नहीं करा हूँ क्योंकि इसमें इंडिया है इंडियन गार्नेट इस पर्फ्यूम का नाम है इंडिया से इंस्पायर है बहुत ही खुपसूरत एक रिफ्रेशिंग पर्फ्यूम समर कलोन चलिए स्प्रे करते हैं दे लेंगे ओक मॉस मस्क वगेरा स्ट्रॉंग बुडी नोट्स वो विमन्स पर्फिम से एपसेंट होते हैं तो बहुत ही एलिगेंट ऐसा लग रहा है लिली की खुजबू अगर कोई बढ़िया गुल्दस्ता लेकर आता जिसमें एक्जॉटिक फ्लावर्स होते हैं चंपा वग मस्क की खुजबू आ रही है बेस नोट्स में बहुत ही अच्छा पर्फिम डिसेंट लॉंजविटी है और बहुत ही अच्छी खुजबू देता है इस्पेशली जो हमारी यंग लेडीज हैं उनके उपर ये पर्फिम बहुत ही सूट करेगा इस्पेशली जो ऑफिस जाने है ये बहुत यूनीक ऑप्शन है दोस्तों जो अब्दुल्समाद कुरेशी ब्रैंड का है इसकी बाते मैंने पहले भी की है अपने इंग्लिश चैनल पर भी की है जिसका नाम एक्जॉटिक सेंसो चैनल आप ज़रूर देखें ताइफ रोज इसका जो बॉटल है इसकी प् फूलों की जो गुलाब हैं वो बहुत प्यारे गुलाब होते हैं और वो बहुत ही पॉपिलर महंगे गुलाब होते हैं जिसका तेल परफ्यूमरी में इस्तमाल होता और ये परफ्यूम बहुत महंगे आते हैं तो ताइफ रोज नाम से उनका एक परफ्यूम है अगर आपन रूह गुलाब जैसी है यह आपको एक यूज्वल फ्रेंच रोज पर्फियम जैसा नहीं है यह वो गुलाब है जो राजा महराजा लाया करते थे और आज हम इत्र के फार्माट में लगाते हैं रूह गुलाब का प्राइस आपको पता ही है इंटेंस रूह गुलाब की खुजबू इसमें बहुत ही जबरदस्त एक पंच है गुलाब का इसमें सारी वो चीज़ें अवेलेबल हैं जो आपको रूह गुलाब के तेल में मिलती है यह एक अंग्रेजों के हिसाब से सजाय हुआ गुलाब नहीं यह एक हिंदुस्तानी इसमें आपको उसकी स्पाइसीनेस भी मिलेगी रोज की गुलाब की और उसकी जो नजाकत होती है उसकी जो कह सकते हैं सौफनेस जो होती है वो भी यहाँ पर मिलती है तो गुलाब के जब पंखुणियां जब गुलाब की खुलती है तो वो खुजबू जो निकलती है अबसे अच्छी बात क्या है यह फ्रेग्रंस बहुत ही लॉंग लास्टिंग है और यह जा सकते हैं ऐसा कोई स्पेसिधिक इसके लिए नहीं चाहिए चीड तो दोस्तों अब तीसरा फ्रेग्रंस वो हैrea बर्बरी कंपनी का क्रीमिनस की मैं बात कर रहा हूँ, खुजबों की क्रीमिनस की बात कर रहा हूँ तो अफकोर सबसे पहला नाम आता है दिमाग में, रजनी गंधा, रजनी गंधा के साथ यहाँ पर मुझे लगता है कारनेशन के फूल का इस्तिमाल किया गया है कोई तो एक ऐसा floral element है, चंपाका भी हो सकता है बहुती प्यारी खुजबू, very nice और इसमें एक बहुती प्यारा woody note साथ में दिया गया है बहुती strong, powerful खुजबू, अगर आपको जाजमीन की खुजबू पसंद है, चमेली की खुजबू पसंद है, बेला की खुजबू पसंद है रूह मोतिया भी जो हम बोलते हैं, अगर उसकी अगर आपको मिठास पसंद है, तो यह fragrance आपको बहुती अच्छा लगएगा बहुती sensual, बहुती creamy, बहुती attractive fragrance है यह definitely आप कह सकते हैं कि एक party fragrance है, अगर आप regular wear में लाकर जाएंगे, तब ही ठीक है, लेकिन थोड़ा strong है तो अगर ऐसे किसी public event में जा रहे हैं, especially outdoors, तो इस fragrance को आप ज़रूर लगाएं My Burberry, from Burberry, absolutely beautiful, creamy floral fragrance चलिए, अब मैं चौते fragrance की बात करूँगा, एक legend, एक iconic fragrance from the house of Guernas यह एक French company है, जो केवल perfumes बनाती है और make-up का समान बनाती है, जो बहुती जादा rivered है, पूरे market में बहुती जादा लोग पसंद करते हैं तो शालिमार इस perfume का नाम है, दोस्तों शालिमार नाम से आपको एक अंदाजा लग गया होगा कि एक orient inspired perfume है, यानि कि शालिमार बाग जो है, उससे inspire हुए थे, जो इस perfume के creator है, 1920s में I think इस fragrance को बनाया गया था, compose किया गया था, तब से आज तक शालिमार के 1000 variations market में आ चुके है ये एक iconic bottle design है, जो शालिमार बाग के बीच में एक fountain था, थोड़ी history बता देता हूँ, आपको भी लोगों को बताने में अच्छा लगेगा, तो ये जो particular version है, शालिमार का, शालिमार का जो सबसे पहले या था, वो ओधितौलेट version था, बहुत ही खुबसूरत कह सकते हैं कि ल शालिमार एक legendary fragrance है, उसका ये जो version है, ये है सूफल दपाफाँ, तो सूफल दपाफाँ जो है, एक lighter version है, इसमें citrus component जादा है, जादा कह सकते हैं कि थोड़े से mature taste के लिए हो जाता है शालिमार उदपाफाँ, तो यहां पर यंग लोगों के लिए भी एक option बहुत ही प्यारा और बहुत ही जबर्दस्त, spicy, perfume-y, मतलब एक perfume जो आप imagine करते हैं अपने दिमाग में, वो है ये, strong, बहुत ही लंबी इसकी longevity होगी, जो creaminess मिलती है, आपको शालिमार से और जो चंदन की हलकी सी जो एक synthetic खुजबू आती है, वो यहां पर मिलेगी, और ये fragrance आपके शरीर पर change करेगा, बहुत सारे famous ऐसे perfume हैं, इस house के, इस brand के, जो सेम इसी concept पर based है, इसे गेरलिनार अकॉर्ट बुलते हैं, वो आपको इस perfume में मिलेगा, तो गेरला का शालिमार सूफल दे परफां, यंग लोगों को जादा पसंद आएगा, बट इसके बहुत सारे iterations हैं, दोर सो, आप market में जाहिए, try कीजिए, और अपने हिसाब से पसंद कीजिए, मेरा favorite personally, यंग लोगों के लिए ये है, बट अगर, मुझसे अगर कोई पुछे कि आपका favorite कौन सा शालिमार, तो original शालिमार, और परफां, of course, 1920s में अलग formulation था, अभी अलग है, लेकिन अभी भी बहुत जबर रहा है, इतर की तरफ, ये एक unique quality है इसकी, चलिए, last fragrance की बात करता हूँ, ये बहुत ही महँगा fragrance है, लेकिन मेरा personally favorite है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे elements हैं, जो मेरे इसाब से, नीच फ्रेग्रेंस में, यानि की luxury fragrance ब्रैंड्स भी replicate नहीं कर पाते हैं, जिसमें से एक नोट है, Mys चंदन का Mysore Santal, और Sandalwood जिसे बोला जाता है, इंगलिश में, चंदन की खुझबू, जो Mysore से आती है, specific, ये है Tom Ford का Santal Blush, नाम भी Santal है, फ्रेंच में Sandalwood को Santal बोलते हैं, और ये मेरे हिसाब से most beautiful sandal based perfume है, जो actually natural smelling, चंदन की खुझबू देता, और इतना long lasting, इतना long lasting की, ही strong incense की खुझबू, चंदन की लकडी की खुझबू, जो चंदन को चंदन का कह सकते हैं की reputation देती है, instantly कोई भी इंसान भारत में रहने वाला जिसके घर में चंदन का इस्नमाल किया जा रहा है, वो identify कर लेगा, और इस तरीके का note, perfumery में बिल्कुल absent है, क्योंकि अब Sandalwood को कह सकते हैं की बहुत लिमिट कर दिया गया, perfumes में, क्योंकि वो इतना rare material हो गया, इतना expensive commodity हो गया, कि लोग अफॉर्ड नहीं कर पाते है, perfum brands अफॉर्ड नहीं कर पाते है, तो वो ऑस्ट्रेलिया से मंगाते हैं, यहाँ से मंगाते हैं, या फिर Sandalwood के synthetic alternatives इस्तिमाल करते हैं जो इससे आरा है, Sandalwood के बहुत ही natural smelling है, और बहुत ही sophisticated है, तो अफकोर्स यह mature women को ध्यान में रखते हुए बनाया गया, और Tom Ford, जिस तरीके का brand है, आपको पता है, बहुत ही महंगा brand है, तो यह दोस्तों, अफकोर्स यंग लोगों के लिए नहीं होगा है, बहुत ही mature, आपके चानों तरफ रहता है, और Sandalwood के बारे में मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, कितनी attractive चीज़ है, कितना अनोखा उसका जो है effect होता है, तो दोस्तों, आज का वीडियो में यहीं खतम करूँगा, और I hope आज के वीडियो में आपको मजा आपको सीखने को भी मिला हो साथ-साथ में, और अगर आपने यह पर्फुम जीज़ की हैं, तो of course comment section में mention कीजिए, अगर इस तरीके के वीडियो आपको पसंद हैं, जहां पर हम women's perfume की बात करनें, तो आप mention कर सकते हैं, मैं बना सकता हूँ इस तरीके के वीडियो, फिर मिलते हैं दूसरे वीडि